फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Robert Frost की एक बहुत ही फेमस पोएम के बारे में जिसका नाम है Birches. ये जो पोएम थी ये 1913-1914 के बीच में लिखी गई थी, लेकिन इसे पब्लिश किया गया था 1915 में एक मैगज़ीन में जिसका नाम था द एटलांटिक मंथली। साथ ही फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये 59 लाइंस की है और ब्लैंक वर्स में लिखी गई है। इस पोएम में कोई स्टैंजा ब्रेक नहीं है, यानी ये पूरी पोएम, ये जो 59 लाइंस हैं ये वन सिंगल स्टैंजा हैं। और साथ ही ये जो पोएम है ये किसी तरह की राइम स्कीम को नहीं फॉलो करती है। फ्रेंड्स, अब बात करें इस पोएम की थीम की, तो उसे जानने से पहले आप इस टाइटल का मतलब जान लीजिए। ये टाइटल है Birches. Birches क्या होते हैं? तो एक तरह के पेड़ होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा पतले होते हैं और बहुत ज़्यादा उनमें मूवमेंट होती है, यानी आप उन्हें झुका सकते हो। तो ये जो पोएम है ये इन्हीं पेड़ों के बारे में लिखी गई है। साथ ही बात करें इस पोएम की थीम की, तो पहली थीम जो यहाँ पर एक्सप्लेन की गई है वो है द जॉय ऑफ चाइल्डहुड, यानी जो बचपन का समय होता है कितनी ज़्यादा उसमें फ्रीडम होती है, जॉय होती है, हम जो चाहते हैं वो कर सकते हैं। और दूसरा यहाँ जो इम्पोर्टेंट थीम है वो है द प्रॉब्लम्स ऑफ एडल्टहुड, यानी जब हम बड़े हो जाते हैं, हमारी चाइल्डहुड ख़त्म हो जाती है, तो हमारी लाइफ सीरियस हो जाती है और कई तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो उन दोनों ही थीम्स को, यानी चाइल्डहुड की थीम और एडल्टहुड की थीम, इन दोनों को यहाँ पर कंपेयर किया गया है और ये थीम्स इस पोएम को और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाती हैं। साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात करें Robert Frost के बारे में, तो उनका जन्म हुआ था 26 मार्च 1874 में और उनकी डेथ हुई थी 24 जनवरी 1963 में। साथ ही उन्हें पुलित्जर प्राइज़ फॉर पोइट्री जो है वो 4 बार मिला था और वो वर्नॉट शहर के पोइट लॉरेट भी रह चुके हैं। उनकी फेमस वर्क्स में stopping by the woods on a snowy evening, the road not taken, nothing gold can stay, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। When I see birches bend to left and right, यानी जब मैं बर्च के पेड़ों को देखता हूँ जो कि बेंड कर चुके हैं, यानी झुक चुके हैं अपनी बाईं या दाईं ओर। Across the lines of straighter darker trees, कहाँ पर? तो जहाँ पर घने पेड़ हैं जो कि बिल्कुल स्ट्रेट खड़े हैं, उनके भीड़ में मैं देखता हूँ उन बर्च के पेड़ों को जो कि झुके हुए हैं। I like to think some boys been swinging them, तो मुझे ये सोचना अच्छा लगता है कि ज़रूर ही कोई लड़का इन पर झूल रहा होगा और उसकी वज़न के कारण ये जो पेड़ हैं ये भी झुक गए हैं।
But swinging doesn't bend them down to say stay as ice storms do. यानी कि झूलने से, स्विंग करने से ये पेड़ इस तरह से नहीं मुड़ते हैं जिस तरह से ये कब मुड़ते हैं, आइस स्टॉर्म के आने से, यानी ठंड में जो बर्फ़ का तूफान आता है उसके कारण ये जो पेड़ झुकते हैं, ये इसी के कारण यहाँ पर ये बर्च के पेड़ यूँ झुके हुए हैं, ये किसी लड़के के झूलने के कारण नहीं है। Often you must have seen them loaded with ice a sunny winter morning after a rain. यानी आपने कई बार देखा होगा इन पेड़ों को कब, तो किसी विंटर मॉर्निंग में जब थोड़ी धूप निकली होती है तो आपने देखा होगा कि बारिश के बाद इस पर बर्फ़ जम गई है और ये बर्च के जो पेड़ हैं ये झुक गए हैं। दे क्लिक अपॉन देमसेल्व्स, यानी ये एक दूसरे में टकराते रहते हैं, एक दूसरे को स्क्रैच करते रहते हैं। एज द ब्रीज राइजेज, जैसे जैसे हवा बहती है, and turn many coloured as the stir cracks and crazes their enamel. और धीरे धीरे इनका रंग बदलता है, यानी झुकने के कारण क्या होता है, इनकी जो कलर होती है वो चेंज करती है और जो इनका तना होता है उसमें डिफरेंट कलर्स नज़र आते हैं। बर्फ़ पिघल जाती है, ये झुक जाते हैं, बहुत तरह की चेंजेस होती है। Soon the sun's warmth makes them shed crystal shells. और तुरंत ही क्या होता है, सूरज की गर्मी से उनके ऊपर जो क्रिस्टल शेल्स हैं, यानी जो बर्फ़ जम गई है, वो क्या होती है, वो हटने लगती है। धूप की गर्मी से वो बर्फ़ जो है वो पिघल कर इनके ऊपर से हटने लगती है। Shattering and avalanching on the snow crust. और क्या करती है, टूट टूट कर बिल्कुल एवलांच की तरह जो बर्फ़ पहाड़ी पर से बह जाती है तो बिल्कुल वैसी ही लगती है यहाँ पर से जब बर्फ़ टूट टूट कर ज़मीन पर गिरती है। यानी ठंड के समय में बर्फ पर जो बर्फ़ है वो जम जाती है, लेकिन जब धूप निकलती है तो वो वापस से मेल्ट कर जाती है या टूट कर ज़मीन पर गिर जाती है। Such heaps of broken glass to sweep away. अब फ्रेंड्स, जब बहुत ही प्योर वाटर जमता है तो वो बिल्कुल ग्लास की तरह होता है। तो ये जो ग्लास के टुकड़े जो टूट टूट कर गिरे हैं, ये जो बर्फ़ टूट के गिरी है, you think the inner dome of heaven had fallen. तो तुम ऐसा सोचोगे कि जो हेवन की ऊपरी छत है उसके टुकड़े टूट कर गिर गए हैं। इतने ज़्यादा साफ और प्योर लगते हैं कि ऐसा लगता है मानो ये हेवन की छत के टुकड़े रहे हों। They are dragged to the withered bracken by the load. यानी इन Birches पर इतना ज़्यादा लोड, इतना ज़्यादा वज़न पड़ता है कि ये झुक कर जो छोटे-छोटे पौधे होते हैं ना, उनके पास तक पहुंच जाते हैं, इतने ज़्यादा ये झुक जाते हैं। And they seem not to break, though once they are bowed so low for long they never right themselves.
यानी इतना झुकने के बाद भी ये कभी ब्रेक नहीं करते, टूटते नहीं हैं। हाँ, इतना ज़्यादा इन्होंने झुका है कि मुझे पता है ये वापस से कभी सीधे नहीं होंगे, लेकिन वो टूटते नहीं हैं। You may see their trunks arcing in the woods years late afterwards. यानी आप उनके ट्रंक्स को, उनके तनों को जंगल में देख सकते हो उसी तरह बेंड किए हुए जैसा आपने पहले कई सालों पहले देखा था। कितने भी साल क्यों ना बीत जाएं, अगर एक बार ये बर्च के पेड़ मुड़ गए तो फिर ये सीधे नहीं होंगे। Trailing their leaves on the ground, और इनके पत्ते क्या होते हैं, ज़मीन को बिल्कुल छू रहे होते हैं। Like girls on hands and knees that throw their hair before them over their heads to dry in the sun. किसके जैसे? तो उन लड़कियों के जैसे जो अपने हैंड्स और नीज़ पर बैठते हैं और क्या करती हैं, अपनी बालों को अपने सिर के आगे गिरा देती हैं ताकि वो धूप में सूख सके। यानी धूप में जिस तरह से लड़कियां अपनी बाल सुखाती हैं तो उनके लंबे लंबे बाल जो हैं वो ज़मीन को छूते हैं, बिल्कुल उसी तरह इन Birches के जो पत्ते हैं वो भी ऐसा ही लग रहा है मानो ज़मीन को छू रहे हों। But I was going to say when truth broke in, यानी मैं कुछ कहने वाला था आपको जब क्या हुआ, सच्चाई सामने आ गई। यानी वो हमें क्या बता रहे थे कि मैं सोचता हूँ कि एक लड़का इन पर झूला होगा, लेकिन फिर वो हमें सच बताने लगे कि बर्फ़ का तूफ़ान आया है। With all her matter of fact about the ice storm, और ये सब मैं क्यों भूल गया तो उस आइस स्टॉर्म के बारे में, उसके बारे में बताने में मैं सब कुछ भूल गया। I should prefer to have some boy bend them, यानी मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा कि ये जो पेड़ हैं ये क्यों झुक जाएं तो किसी लड़के के झूलने से। इस आइस स्टॉर्म की वजह से झुकने से अच्छा है कि किसी लड़के के झूलने से ये झुक जाएं। As he went out and in to fetch the cows, जब ये लड़का क्या कर रहा हो तो उनसे गुजर रहा हो अपनी गायों को लाने के लिए। यानी जो गांव के बच्चे होते हैं गाय बकरियां चराते हैं, तो जब वो गाँव गाय को लेकर जा रहा हो तभी वो इन पेड़ों पर झूल रहा हो, मैं तो ऐसा ही सोचता हूँ। Some boy too far from town to learn baseball, कोई ऐसा लड़का जो शहर से इतना दूर है कि उसे बेसबॉल खेलना नहीं आता, तो वो क्या करता है, इसी तरह के गेम्स खेलता है। Whose only play was what he found himself, यानी उसका जो खेल था वो सिर्फ वही था जो उसने खुद से ढूंढा। कोई जो गेम पहले से चली आ रही है वो नहीं खेलता है, वो जो गेम्स उसने खुद से ढूंढे हैं, पेड़ों पर झूलना, गाय के पीछे दौड़ना, इसी तरह के गेम्स वो खेला करता है।
समर और winter and could play alone. ऐसे गेम्स जो वो समर में, गर्मी के मौसम में, विंटर में, ठंडी के मौसम में खेल सकता है और साथ ही अकेले खेल सकता है, क्योंकि उसके पास खेलने के लिए कोई पार्टनर नहीं है। One by one he subdued his father's trees. यानी एक एक करके इसने अपने फादर के, अपने पिता के जितने भी पेड़ हैं उन सभी को अपने कंट्रोल में ले लिया। यानी ये लड़का जो है इन सभी पेड़ों पर झूल चुका है और इसलिए इसने ये सारे पेड़ों को क्या किया है, मोड़ दिया है, बेंड कर दिया है। By riding them down over and over again, बार बार लगातार उन पर झूल कर, उन पर चढ़ कर। Until he took the stiffness out of them, और ऐसा उसने तब तक किया जब तक उसने उन पेड़ों की जो स्टिफनेस थी, जिस तरह से वो स्ट्रेट खड़े थे, वो उनसे दूर नहीं कर दी, उन सभी पेड़ों को मोड़ नहीं दिया। And not one but hung limp, not one was left for him to conquer. यानी एक भी पेड़ ऐसा नहीं था जो सीधा खड़ा रह गया, या एक भी पेड़ ऐसा नहीं था जिस पर वो नहीं चढ़ा था। He learned all there was to learn about, not launching out too soon. यानी जो कुछ भी वो सीख सकता था इन पेड़ों पर चढ़ने के बारे में, उसने वो सब कुछ सीखा। उसने सीखा कि तुरंत ही उसे उन पेड़ों पर से नहीं कूदना है। And so not carrying the tree away clear to the ground. और ना ही उसे क्या करना है तो पेड़ों को खींच कर ग्राउंड में सटाना है, टच करवाना है, क्योंकि इससे वो पेड़ टूट जाएंगे। किस तरह से झूलना है, किस तरह से उसे पेड़ों पर चढ़ना है कि वो पेड़ टूटे नहीं और बेंड कर जाएं, ये वो पूरी तरह से सीख गया है। He always kept his poise to the top branches. यानी उसने हमेशा अपनी हिम्मत, अपनी साहस बनाए रखी, कब तक, जब तक कि वो सबसे ऊपरी ब्रांचेस, जो टॉप ब्रांचेस हैं, उन पर नहीं पहुंच गया। Climbing carefully with the same pains you use to fill a cup. बिल्कुल उसी तरह केयरफुली, उतने ही दर्द के साथ जितना दर्द किसमें होगा एक कप को भरने में। अब यहाँ पेन्स का मतलब सिर्फ दर्द से नहीं है, बल्कि जो कंसंट्रेशन चाहिए होती है, जिस तरह से सही प्रेशर, सही ताकत यूज़ करनी होती है, उसकी बात हो रही है। Up to the brim and even above the brim. यानी जब आप एक कप भरते हैं तो आप अपने हाथ पे कंट्रोल रखते हैं कि ज़्यादा चाय ना गिर जाए या कम चाय ना हो जाए, जो सही लेवल होना चाहिए वो बिल्कुल उसी से यहाँ पर पोइट जो हैं उस लड़के को कंपेयर कर रहे हैं। Then he flung outward, feet first with a swish. अब ऊपर चढ़ने के बाद उसने क्या किया, अपने आप को छोड़ दिया उसने वहाँ से जंप करके, यानी उसने जंप किया, अपने पैरों को फैलाया, पहले उसके पैर ज़मीन पर पड़े और एक स्विश के साथ उसने जंप किया।
Kicking his way down through the air to the ground. और क्या किया उसने, तो हवा से ज़मीन तक वो आराम से कूदता हुआ नीचे आया। So was I once myself a swinger of birches. अब यहाँ इस लाइन में पोइट कहते हैं कि मैं भी ऐसा ही था, मैं भी इसी तरह से इन बर्च के पेड़ों पर झूला करता था। तो ये जो इमेजिनेशन मैं आपको बता रहा हूँ, मैं भी बिल्कुल इसी इमेजिनेशन की तरह था। And so I dream of going back to be. और इसलिए मैं क्या करता हूँ, मैं एक सपना देखता हूँ कि मैं वापस से वहाँ लौट सकूँ उस पास्ट में। It's when I am weary of considerations. और ऐसा मैं कब सोचता हूँ, तो जब मैं अपने आसपास की जो समय है उससे बोर हो चुका हूँ, बार बार डिसीजंस लेना, ये जो एडल्टहुड का टाइम है उससे मैं बोर हो चुका हूँ, तब मैं सोचता हूँ। And life is too much like a pathless wood. और मेरी ज़िंदगी कैसी हो गई है, तो एक जंगल की तरह जिसमें कोई पाथ, कोई रास्ता नहीं है, कैसे जाना है, कहाँ जाना है, सिर्फ मुश्किलें ही मुश्किलें हैं। तब मैं सोचता हूँ कि मैं अपने पास्ट में पीछे चला जाऊँ। Where your face burns and tickles with the cobwebs. जहाँ तुम्हारे चेहरे पर क्या होता है, धूप पड़ती है और तुम्हारा चेहरा उससे हल्का जल जाता है, और साथ ही उसमें जलन होती है उन कॉबवेब्स से, यानी मकड़ी की जालों से। मकड़ी के जाले क्या होते हैं, आपके चेहरे पर फंसते हैं और आपको बड़ी जलन सी होती है। ब्रोकन अक्रॉस इट, और साथ ही क्या होता है, वो टूट जाते हैं। And one eye is weeping from a twigs having lashed across it open. और एक आंख जो होती है उससे आंसू निकल रहे होते हैं या पानी निकल रहा होता है, क्योंकि किसी पेड़ की छोटी सी डाली से आपके आंख पर चोट लग गई है और अब आपके आंख से क्या हो रहा है, पानी बह रहा है या आंसू बह रहे हैं, सिर्फ एक ही आंख से। I'd like to get away from earth a while and then come back to it and begin over. यानी मैं कुछ समय के लिए इस धरती से दूर जाना चाहूँगा, यानी कुछ समय के लिए मैं अपनी लाइफ से दूर जाना चाहूँगा और फिर थोड़ी देर के बाद वापस आना चाहूँगा और दोबारा से इसे जीना चाहूँगा। यानी ऐसा नहीं है कि मैं ये अर्थ छोड़ कर जाना चाहता हूँ, मुझे बस थोड़ा सा ब्रेक चाहिए, मैं बोर हो चुका हूँ इस तरह की लाइफ से। May no fate wilfully misunderstand me and half grant what I wish. अब यहाँ पर वो प्रे करते हैं पोइट जो हैं कि कोई भी फेट, कोई भी किस्मत जो है वो ऐसा ना करे कि मेरी इस प्रेयर को सिर्फ हाफ एक्सेप्ट करे, यानी मुझे इस ज़िंदगी से दूर तो कर दे लेकिन वापस ना भेजे, यानी मेरी डेथ ना हो जाए। And snatch me away not to return, यानी मुझे इस ज़िंदगी से दूर कर दे और कभी वापस ना भेजे।
Earth's the right place for love. ये जो धरती है ये सही जगह है प्यार करने के लिए, क्योंकि और आप कहाँ जाओगे? इसी धरती पर आपकी फैमिली, आपके पेरेंट्स, आपके लवर्स हैं, तो प्यार भी तो आप यहीं पर कर सकते हो। I don't know where it's likely to go better. मैं नहीं जानता कि इससे बेहतर जगह कहाँ होगी जाने को। I'd like to go by climbing a birch tree. अगर ऐसी कोई जगह होगी तो मैं क्या करना चाहूँगा, मैं बर्च के पेड़ पर चढ़कर उस जगह को देखना चाहूँगा, वहाँ जाना चाहूँगा। And climb black branches up a snow white trunk. और साथ ही क्या करना चाहूँगा, उस बर्च के जो काले ब्रांच होंगे, जो उसके ब्रांच ब्लैक कलर के होंगे, उन पर चढ़ूँगा। लेकिन चूंकि बर्फ़ पड़ी है तो इसलिए उस पेड़ के जो ट्रंक होंगे, जो उसका तना होगा, वो वाइट कलर का होगा। टुवर्ड्स हेवन, और उन पर चढ़कर मैं हेवन की ओर जाऊंगा, क्योंकि पेड़ जो है वो ऊपर की ओर हैं, तो मैं भी क्या करूँगा, ऊपर की ओर जाऊंगा, हेवन की ओर जाऊंगा। Till the tree could bear no more, तब तक जब तक कि ये जो पेड़ है वो मेरा वज़न नहीं सह पाएगा। But dipped its top and set me down again, बल्कि क्या करेगा, थोड़ा झुक जाएगा और मुझे भी नीचे ले आएगा। यानी बहुत ऊपर जाने के बाद क्या होगा, पेड़ मुड़ने लगेगा, बेंड करेगा और मुझे नीचे ले आएगा। That would be good both going and coming back, यानी ये अच्छा होगा, दूर जाना भी और वापस आना भी, क्योंकि बर्च के पेड़ पर चढ़कर आप यहाँ से दूर जाओगे और जब ये बर्च का पेड़ मुड़ेगा तो आप वापस नीचे आओगे। One could do worse than be a swinger of birches, यानी इस दुनिया में आप और भी बुरा कर सकते हो इन बर्च के पेड़ों पर झूलने के अलावा। यानी ये जो काम है कि हम बर्च के पेड़ों पर झूल रहे हैं, इसमें तो कोई बुराई नहीं है, आप इससे ज़्यादा बुरा कर सकते हो। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में पोएट जो है अपनी इमेजिनेशन को बता रहे हैं और साथ ही एक केयरफ्री लाइफ को इमेजिन कर रहे हैं। साथ ही वो कंप्लेन भी करते हैं अपनी करंट लाइफ के बारे में कि एडल्टहुड जो है वो उन्हें कितना परेशान कर रही है। तो फ्रेंड्स ये थी Robert Frost की पोएम Birches. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।